करते हैं अगली खबर का। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री bhupesh baghel इस वक्त यूपी पहुंचे हैं। यूपी के गाजीपुर में जनसभा को संबोधित कर रहे हैं।
मुद्दे पे मतदान नहीं करते। कभी आपके फैक्ट्री बंद हो गया चीनी मिल, उस पे आप मतदान नहीं करते। नौजवानों को रोजगार नहीं मिला, उस पे मतदान नहीं करते। महंगाई बढ़ रही है, उस पे मतदान नहीं करते। गैस सिलेंडर का भाव बढ़ रहा है, उस पे मतदान नहीं करते। आज चीनी देने की बात कही थी चौदह रुपए में, मिला क्या? नहीं मिला। तो महंगाई पे मुद्दे पे अभी ये चुनाव है, सात तारीख, बस सात तारीख आखिरी दिन है जब पेट्रोल और डीजल के भाव नहीं बढ़े। सात तारीख के बाद फिर से प्रतिस्पर्धा होगी। डीजल बोले मैं आगे, पेट्रोल बोले मैं आगे, और डेढ़ सौ पार जाएगा, अभी तो सौ छू चुका है। यदि महंगाई को रोकना है तब भारतीय जनता पार्टी को हराना होगा। यदि गेहूं और धान की कीमत आप पाना चाहते हैं तो भारतीय जनता पार्टी को हराना होगा। नौजवानों को नौकरी चाहिए तो भारतीय जनता पार्टी को हराना होगा। गैस सिलेंडर यदि सस्ता चाहिए तो भारतीय जनता पार्टी को हराना होगा। लेकिन आदरणीय साथियों, कोई पार्टी आपको ये नहीं कर रही है कि आपके धान और गेहूं पच्चीस सौ रुपए में खरीदेंगे, गन्ना चार सौ रुपए में खरीदेंगे, पंद्रह दिन में भुगतान होगा। कोई ये नहीं करा कि तीन सिलेंडर आपको मुफ्त में देंगे, बीस लाख लोगों को रोजगार देंगे। ये केवल कांग्रेस पार्टी कह रही है और कांग्रेस के नेता प्रियंका गांधी कह रही है। ये मुद्दे आपके मुद्दे हैं, किसानों के मुद्दे हैं, नौजवानों के मुद्दे हैं, व्यापारियों के मुद्दे हैं। आज बारह लाख पद खाली उत्तर प्रदेश में, हमारे नौजवान भटक रहे हैं। क्यों नौकरी नहीं मिलना चाहिए? क्यों चुप है योगी जी? आपको बुलडोजर चलाने से फुर्सत हो तब तो नौजवानों की भर्ती करेंगे। आप तो जाति और धर्म के आधार पर वोट करते हैं, क्यों क्यों आपके लोग बच्चों को नौकरी देंगे? आपके व्यापार कैसे फले फूले उसकी चिंता करेंगे? क्यों आपके बंद पड़े जो उद्योग हैं उसे चालू करने की चिंता क्यों करेंगे? इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हूं, ये वक्त है, ये वक्त चुनाव का है और चुनाव में मतदाता ही सब कुछ है। प्रजातंत्र में मतदाता ही सब कुछ है। आप जिसके चुनाव चिन्ह के आगे उंगली रखेंगे वही विधानसभा में पहुंचेगा। तो लड़ाई किसकी होनी चाहिए? ये सत्ता में बैठे हुए लोगों के विरोध में आपकी लड़ाई होनी चाहिए।